नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में आपका स्वागत है। तो दोस्तों ये स्टोरी कुछ टाइम पहले की है। रतलाम में एक बंदा था दोस्तों, विशाल नाम का, वो फ्री फायर का प्रो प्लेयर था। मतलब जैसे कि अपने यूट्यूबर लोग रहते हैं ना जो फ्री फायर में मतलब माहिर रहते हैं उस टाइप का। तो वो अपने दोस्तों के साथ फ्री फायर खेला करता था। तो मतलब वो लोग ऐसे ही आप आपस में मैच लगाते थे और खेलते थे। तो इसी बीच में ये हुआ दोस्तों कि एक मतलब दो या तीन दिन पहले वो लोग मैच खेल रहे थे और वो जैसे कि हर बार की तरह वो इस बार भी जीत गया था। बट इस बार क्या हुआ कि उसके दोस्तों ने उसको इतना मतलब इतना ज़्यादा गुस्सा आया उसकी हार का उनके दोस्तों को कि उनने उसका गला दबा के मार दिया। और तो और उसको छुपाने, उसकी जो ला बॉडी रहती है उसको छुपाने की भी कोशिश की गई, उसके ऊपर गिट्टी डाल दी गई। तो उसी से रिलेटेड ये न्यूज़ निकल के सामने आई। मैंने आज देखा ये वीडियो, तो आपको वीडियो की छोटी सी क्लिप बता देता हूँ। और दोस्तों आपको एक चीज़ और कहना चाहता हूँ कि गेम को गेम जैसा लें, उसको अपनी रियल लाइफ में इफेक्ट ना करने दें। मतलब गेम में उसको गेम जैसा खेलें, अपनी दोस्ती, अपने परिवार, अपनी हेल्थ, इसमें कोई भी इशू ना आने दें, गेम को गेम रहने दें।
जहां रतलाम के आलोट के पास दयालपुरा गांव में नाबालिग को अपने दोस्तों से free fire game को हर बार जीतना इतना महंगा पड़ गया कि अपने ही दोस्तों के हाथों ही अपनी जान गंवानी पड़ी। जानकारी के मुताबिक मृतक विशाल free fire game का मास्टर था। उसके दोस्तों ने 14 तारीख को free fire game की तरह, हम आपको बता रहे हैं हुआ क्या है ये पूरा माजरा आप समझिए कि free fire game खेल रहे थे, उसके दोस्तों ने 14 तारीख को free fire game की तरह उसके हत्या करने की योजना बनाई, उसका गला दबाकर उसकी हत्या की और फिर शव को गिट्टी से ढक दिया। हत्या के आरोप में पुलिस ने उसके दो दोस्त उल्फत सिंह और राजकुमार को गिरफ्तार किया, जिसमें एक आरोपी नाबालिग है।
तो दोस्तों सेकंड स्टोरी है रॉकिन आर डी एक्स से। ये अपने चैनल पे कल सब्सक्राइबर से बात कर रहे थे, उसी से बात करते करते एक अननोन बंदा आता है और उनको और उनकी फैमिली को फ्री फायर को सबको गाली देता है। उसी से रिलेटेड रॉकी ये बोले,
इसी
ओ तेरे फ्री फायर की माँ की फोटी मारा, ओ फ्री फायर टट्टा जी तुम्हारी बहन की फोटी, ओ तेरे फ्री फायर की माँ।
भाई की बात है प्रा है जी भाई भाई कस, नहीं नौ साल नहीं, ये पब, ये, ये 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 वो है पबजी वाले, पबजी बंद हो गया ना तो उसका फ्रस्ट्रेशन फ्री फायर पे आके निकाल रहे हैं, गालियां दे रहे हैं। क्या बंदे हैं भाई, क्या बंदे हो भाई।
माँ की फोटी, ओ फ्री फायर टाटा जी तुम्हारी बहन की फोटी।
हाँ, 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 ये वो लोग हैं जिनको घर पे माँ बाप ने कोई कल्चर नहीं सिखाया। ये इतने फट्टू हैं, ठीक है, इतने फट्टू हैं, इनको बोलो अपने में दम होना, अपनी असली पहचान दे, सामने आ, ये डर जाएगा। और मैं बता दूं, आवाज से बता दूं, पंद्रह सोलह साल का बच्चा है ये।
तो दोस्तों कुछ टाइम पहले मैंने आपको एक वीडियो में बताया था कि टोटल गेमिंग की टीम को बैन कर दिया गया है free fire free fire open city से। तो उसी से रिलेटेड फौजी अजय ने अपने चैनल पे एक वीडियो अपलोड किया। उन्होंने बताया कि उनको क्यों बैन किया, उनकी क्या गलती थी और पिंग प्रॉब्लम से भी रिलेटेड उन्होंने बात किया। उन्होंने ये बोला,
मैं क्लियर कर देता हूँ कि हाँ गाइज, हम लोगों ने ही, मैंने और मेरी टीम ने पूरी दो आईडी से हम लोगों ने खेला था, लाइक एक हमारी सेकंड आईडी है जिससे हमने टूर्नामेंट खेला और हमने हमारी रियल आईडी से भी खेला। तो गाइज ये बात हम बिल्कुल नहीं बोल रहे हैं कि हमने एक ही आईडी से खेला, हाँ हमने दो आईडी से खेला। बोल रहे हो कि पिंग नहीं आ रहा, इधर एक टूर्नामेंट प्लेयर, एक ई स्पोर्ट्स प्लेयर बोलता है भाई पिंग नहीं आ रहा। मेरी अकेले का नहीं है गाइज, काफ़ी ऐसी ऐसी टीम है जो क्वालिफाई नहीं कर पाई, आप उन टीमों से भी पूछ सकते हैं कि कैसा पिंग चलता है कैसा पिंग नहीं चलता, सब आप पूछ क्या सकते हैं, आपने भी खेला होगा गाइस, आपको पता होगा क्या हाल रहता है। तो इनको अपनी वो चीज़ें नहीं दिखती, इनको वो दिखता है कि ए, एक बंदा जो खेला उसको आप डिस्क्वालीफाई कर सकते हो, बल्कि जो।
तो दोस्तों फौजी अजय ने जब वीडियो अपलोड किया तो उसके बाद गेमिंग ऑरा को थोड़ा हेट मिलने लगा। उनको ये बोलना जाना लगा कि वो टोटल गेमिंग से हेट करते हैं, उनको प्रॉब्लम है टोटल गेमिंग से। तो उसी से रिलेटेड गेमिंग ऑरा ने एक और वीडियो अपलोड किया और उन्होंने ये सारी चीज़ों से रिलेटेड एक, एक शॉर्ट वीडियो अपलोड किया। उन्होंने ये बताया कि ऐसा क्यों हुआ और ऐसा होना चाहिए था नहीं, उनके पॉइंट ऑफ व्यू से ये सही है या गलत, उन्होंने ये सारी चीज़ें बताई।
चाचू आके मेरी वीडियो में कमेंट कर रहे थे ना, तुम हेट करते हो फौजी भाई से या फिर इनसे हेट करते हो, मैं उसका भी जवाब दूंगा। समझो साफ सीधी बात है, ये अभी बोल रहे हैं कि भैया ठीक है जो इन्होंने करा वो बिल्कुल सही है, इन्होंने पिंग की वजह से मल्टीपल साइन अप्स करे। अब आप खुद सोचो, पिंग इशू तो सभी को आ रहा है, क्या किसी एक बंदे को अलग से मतलब, मतलब वीआईपी मिलना चाहिए? मतलब एक बंदा पांच अकाउंट से, मतलब समझो आप टेंथ का एग्जाम दे रहे हो, एक बंदा टेंथ का एग्जाम सेम टाइम पे पांच बार दे सकता है, पांच में से एक बार पास हुआ वो पास माना जाएगा, और आप टेंथ का एग्जाम एक ही बार दे सकते हो। ये तो वही बात हुई ना, आपके साथ अन्याय हो रहा है और इस तरीके से आप इस अन्याय को सपोर्ट भी कर रहे हो कि भैया ठीक है बिल्कुल सही, आपने जो किया वो बिल्कुल सही। तो यार ये तो कोई बात ही नहीं हुई, एक रेस के अंदर सारे घोड़े अगर मेरे दौड़ेंगे तो मैं ही जीतूंगा ना। तो वो तो इतनी बड़ी टीम्स और इतने बड़े नेम होने के बावजूद आपसे ये उम्मीद नहीं रखी जाती।
तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मेरे चैनल पे पाँच हज़ार डायमंड्स का गिव अवे चल रहा है। गिव अवे में पार्टिसिपेट करने के लिए आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और नीचे अपनी यू आई I D डाल देनी होगी कमेंट सेक्शन में। जैसे ही मेरे एक हज़ार सब्सक्राइबर कंप्लीट हो जाएंगे वैसे ही मैं गिव अवे का अनाउंसमेंट कर दूंगा कि कौन-कौन विनर हुआ है। और आपको एक चीज़ और बता दूं कि यदि आप कोई फ्री फायर की कम्युनिटी से रिलेटेड न्यूज़ मेरे तक पहुंचाना चाहते हैं तो नीचे मेरा instagram हैंडल दिया गया है, उसमें आप चाहें तो सेंड कर सकते हैं। यदि आप ऐसा करते हैं और वो न्यूज़ आप मेरे को सबसे पहले पहुंचाते हैं तो मैं आपका को उसका क्रेडिट डिस्क्रिप्शन में और वीडियो में दे दिया करूँगा। नेक्स्ट स्टोरी की बात करें दोस्तों तो ए एस गेमिंग का जो सेकंड चैनल था ए एस आर्मी, वो कुछ टाइम पहले यूट्यूब ने डिलीट कर दिया था, तो वो चैनल अभी वापस आ चुका है। तो उसी से रिलेटेड वो क्या बोले आप देख लीजिए।
लास्ट स्ट्रीम गाइस हमारा उसका ओमेगल का हो पाया था और ओमेगल पे तो आपको पता ही हमारे क्या हो गया था हाल। ओमेगल पे लग गए थे हमारे, पर कोई ना, कोई बात नहीं, वापस आ गया चैनल। <laughs>